इधर बिहार की राजधानी Patna में Chhath महापर्व पर बाढ़ का साया मंडरा रहा है। जिला प्रशासन ने Patna के 16 गंगा घाटों को खतरनाक घोषित किया है। बढ़ा हुआ जलस्तर कम हुआ है, लेकिन घाटों में कीचड़ जमा हो चुका है। घाटों पर जबरदस्त फिसलन, लिहाजा प्रशासन ने 16 घाटों को खतरनाक के लिस्ट में डाल दिया है। आम लोगों को गंगा घाटों पर जाने से इनकार कर दिया गया है। हमारे सहयोगी साकेत की एक बेहद खास रिपोर्ट आपको दिखाते हैं।
लोक आस्था के महापर्व Chhath को लेकर जो सबसे बड़ी तैयारी Patna में होती है वो दीघा घाट पर होती है और उसी घाट पर अभी हम मौजूद है। देखिए आप यहाँ पर तैयारी जो है वो यहाँ पर चल रही है, जो लगातार चूंकि भीड़ सबसे ज़्यादा यहाँ पर इस घाट पर उमड़ कर आती है, तो ऐसे में इस इलाके को पूरी तरह से सजाया जा रहा है। आप देखिए जगह जगह अभी जो काम है वो चल रहा है, टेंट लगाया जा रहा है, वॉच टावर बड़ी संख्या में इस पूरे इलाके में बनाया जा रहा है। चूँकि ये जो जेपी गंगा पथ है उससे सटा हुआ ये इलाका है और काफ़ी बड़ा ये घाट है, काफ़ी लंबा चौड़ा घाट है और यहाँ पर बहुत बड़ी संख्या जो है वो Chhath व्रतियों की यहाँ पर होती है और काफ़ी भीड़ यहाँ होती है। चूँकि अब दो दिन का वक्त बचा है, नहाए खाए चूँकि 28 तारीख को है, तो ऐसे में उससे पहले पूरी तैयारी जो है वो प्रशासन के तरफ से, नगर निगम के तरफ से की जा रही है। जगह पे पेट्रोलिंग भी बजाबता की जाएगी एनडीआरएफ एसडीआरएफ की तरफ से, ताकि किसी तरह से लोग इसे कूदे नहीं, उस तरफ ना जाए। अगर उस तरफ जाते हैं तो बड़ी घटना हो सकती है, डूब सकते हैं लोग, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा जो वाटर लेवल है वो गंगा का अभी बढ़ा हुआ है। तो ऐसे में जो Chhath व्रती है वो यहाँ पर किसी दुर्घटना से बचते हुए कैसे उनको Chhath करना है वो पूरी तैयारी प्रशासन की है। जगह जगह जो चेंजिंग रूम, वॉच टावर, तमाम चीज़ें लगाई गई है। साथ ही साथ लाइटिंग की प्रॉपर व्यवस्था इन घाटों पर होगी और साथ ही साथ सीसीटीवी कैमरे भी इस बार हर घाट पर लगाए जा रहे हैं। सुरक्षा के दृष्टिकोण से लाखों की भीड़ होती है, तो ऐसे में कोई अनहोनी ना हो, इस पर प्रशासन की नज़र है। और चूँकि 28 तारीख से नहाए खाए का जो पर्व है वो शुरू होगा, यानी कि चार दिनों का जो ये Chhath महापर्व है उसकी शुरुआत 28 तारीख यानी शुक्रवार से होगी और उसके बाद जो सुबह का अर्घ होगा उसके बाद ये पूरा चार दिनों का जो अनुष्ठान है ये खत्म होगा। और ऐसे में इस लोक आस्था के महापर्व को लेकर पूरी तैयारी जिला प्रशासन और सरकार के तरफ से की जा रही है। कैमरा पर्सन मुस्तफ़ा के साथ साकेत कुमार, टाइम्स नाउ नवभारत, Patna.